देड़ किलो चरस के साथ चमपावत में दो चरस तसकर गिरफतार हुए एसपी चमपावत देवेंदर पिंचा के निर्देश पर चमपावत जिले में नसे के सदागरों के खिलाब चलाये जा रहे आउपरेशन क्रैकडाउन के तहट चमपावत पुलिस की ताबर तोड कारवाई जारी है जिले की पाटी थाना पुलिस वो एसोजी टीम के दोरा दो नसा तसकरों को पकड़ने में सफलता हाथ लगी है पाटी थाने के एसो देवनाद गोस्वामी ने बताया कि हल्दवानी रोड में देवी धुरा छेतर के जमनपोर के पास पुलिस टीम के दोरा वहन चेकिंग के दोरान आल्टो कार की संख्या यूके जीरो फोर टी बी टू एट सिक्स फाइब को रोक कर तलासी ली गई तो तलासी के दोरान वहन चाला किस्वर सिंग निवासी मुक्तेस्वर और किसद नात निवासी मुक्तेस्वर नैनिताल के कबजे से एक किलो पान सो चालिस ग्राम अवैद चरस बरामद हुई है जिसकी अंतराष्टिय बाजार में कीमत लगबग 15 लाख रुपए है एसो गोस्वामी ने बताया कि दोनों चरस तसकरों को अंडिप्या सेक्ट में मुकदमा दर्ज करके गिरफतार कर लिया गया है और महन को सीज कर दिया गया है इसके अलावा अब्जुक्तों के आपराधी कितिहांस की जानकारी ली जा रही है आपको बता दें कि आपरेशन क्रैक डाउन चंपावत में पिछले कई महीनों से चलाय जा रहा है बावजूद इसके नसे की खेप के साथ तसकरों की गिरफतारी का सिलसिला बदस्तूर जारी है मामूर था हमें देखकर एक अल्टो कार UK04 टीवी 28 स्पैसर एक दम से भाग गई सक होने पर हमारे दोरा पीशा किया तो उसमें से दो ब्यक्ति जो कजला कोट और शुनकोट के रहने वाले हैं वाहन से एक किलो 540 ग्राम अवैचरह जया बरामदवी 29 गृत जया अवियोग पंजी गृत कर माननी न्याले पेश किया जा रहा है सभी इस लोगों से अभिरोध है छेत्रवासियों से की भाहन की खेती नकर्थी यूपी न्यूज 9 के लिए चमपावत से लक्षमन सिंग बिस्ट की रिपोर्ट